हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे, घर में होंगे, सुरक्षित होंगे आप सब लोग और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे, ये मैं होप रख रहा हूँ आप लोगों से, क्योंकि अभी का जो सिचुएशन है इसमें आ, हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है और ऑप्शन जो है उसको मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ यूट्यूब के माध्यम से और जल्दी मैं ऑनलाइन क्लासेस के साथ भी आने वाला हूँ। और इसके लिए मैंने पहले भी बोला था, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, जो ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाह रहे हैं, वो मुझे व्हाट्सएप पे अपने पूरी डिटेल्स भेजेंगे, अपना नाम और किस बैच में थे, या वो बच्चे जो न्यू हैं, जो न्यू हमारे वीडियो को देख पा रहे हैं, वो हमें व्हाट्सएप करेंगे। व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक भी मिल जाएगा पेजेस पे भी, और साथ ही आप गूगल पे भी बायोलॉजी Fingertips डालेंगे तो वहाँ पे भी आपको नंबर मिल जाएंगे। तो आप व्हाट्सएप पे अपनी सारी डिटेल्स हमें सेंड करें, सो that मैं जब online classes as soon as possible, I hope कल या परसों से मैं स्टार्ट कर दूंगा, तो आप uh, जल्दी से जल्दी आप अपना सारा डिटेल्स हमें व्हाट्सएप कर देंगे और वो आपको मैं फिर कनेक्ट कर दूंगा और साथ ही साथ आपके पास मैसेज भी फॉरवर्ड करवा दूंगा कि कब से है, कितने बजे से टाइमिंग है, ये सारे डिटेल्स आप तक पहुंच जाएंगी। और आते हैं अपने टॉपिक के तरफ। तो लास्ट सेक्शन में जो हमने बात किया था, हमने स्टार्ट किया था ट्वेल्थ के ह्यूमन रिप्रोडक्शन में, जो हमारा चैप्टर है ह्यूमन रिप्रोडक्शन, उसमें हमने स्टार्ट किया था female reproductive system. Female reproductive system में अभी तक हमने दो लेक्चर देखे हैं। पहला लेक्चर बहुत बेसिक बेसिक सा था, हमने पार्ट्स को देखे थे, और सेकेंड जो लेक्चर था उसमें हमने मॉर्फोलॉजिकल व्यू देखा था, बाहर से क्या क्या चीज़ें दिखती है, और साथ ही होमोलोगस ऑर्गन, टोटल पांच ऑर्गन के बारे में बताया था। ये सारे डिटेल्स आपको प्रीवियस दो जो वीडियो लेक्चर है वहाँ पर आपको मिल जाएगा। जो आज का सेक्शन जिसके साथ मैं आपके लिए आया हूँ वो है histology of oviduct. Histology of oviduct की बात करें तो बेसिकली दो वर्ड है जिसको हमें पहले समझना है। एक वर्ड है हिस्टोलॉजी और दूसरा वर्ड है OVIDUCT. आपने पहले से भी सुन रखा है, लॉजी वर्ड का मतलब होता है स्टडी। तो स्टडी किसके बारे में, तो दूसरा वर्ड है हिस्टो। हिस्टो का मतलब होता है टिश्यू। तो टिश्यू के बारे में पढ़ना, स्टडी करना, that is known as histology. Study of tissue is known as histology. और जो दूसरा वर्ड है यह है OVIDUCT. डक्ट और दूसरा वर्ड है ओवी। डक्ट ऐसा डक्ट जिसके थ्रू ओवम का कंप्लीट पैसेज होता है। आपने देखा था कि यहाँ पे हमारा प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है, that is the ovary, और यहाँ से जो ओवम निकलता है ये ऑस्टियम से होते हुए एम्पुला तक पहुँचता है, और फर्दर अगर फर्टिलाइजेशन होता है तो फीमेल के यूट्रस के फंडस रीजन पे जाके उसका इम्प्लांटेशन हो जाता है, और अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो वो मेंस्ट्रुअल ब्लड के साथ बाहर आ जाता है वेजाइना के थ्रू। और इसी के बारे में हमने हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं।
तो सबसे पहली बात है कि OVIDUCT हम बोलेंगे कहाँ से कहाँ तक, तो वैसा ओपनिंग जो एक्सटेंडेड है कहाँ से, ओस्टियम से लेके वजाइना तक, ये जो कंप्लीट ओपनिंग है इसी को हम नाम देने वाले हैं OVIDUCT. अब आए तो टिश्यू की बात करेंगे तो तीन टाइप का टिश्यू यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। पहला टिश्यू है जिसका नाम है एडवेंशिया, या दूसरा नाम होता है इसका सिरोसा। सेकेंड जो, अ, लेयर है, जो सेकेंड टाइप का टिश्यू है, that is the smooth muscle layer, and तीसरा जो टिश्यू है इसका नाम है म्यूकोसा। हालांकि इसके नाम में चेंजेज आएंगे। तो सबसे पहले मैं ये जो बात कर रहा हूँ, बेसिकली मैं आपको तीन पार्ट दिखाता हूँ। ये पहला part that is the fallopian tube, second part uterus cervix वाला पोर्शन, और जो थर्ड पार्ट है that is the vagina. अब अगर नेमिंग की बात करेंगे तो यहाँ पे जो फैलोपियन ट्यूब है इसमें सबसे आउटर लेयर, यही लेयर है हमारा कौन सा, तो ये लेयर है हमारा सिरोसा, या आप इसको दूसरा नाम भी दे सकते हैं, नाम देंगे क्या, एडवेंशिया। तो सबसे आउटर लेयर है, तो आउटर लेयर का आपको काम पता होता है, कहीं पे भी किसी भी बॉडी के पार्ट्स में जो आउटर लेयर होता है बेसिकली इसका काम होता है प्रोटेक्शन का। तो यहाँ पे भी जो सिरोसा का काम होगा ये प्रोटेक्शन देने का काम होगा, किसी भी तरीके के मैकेनिकल या केमिकल डैमेज से बचाने का काम करता है। जो सेकेंड लेयर है that is the smooth muscle layer, ये जो रेड कलर से आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये है हमारा स्मूथ मसल लेयर। आते हैं तीसरे पार्ट की बात करते हैं। जो तीसरा टाइप का टिश्यू हमें देखने को मिल रहा है, ये जो ग्रीन कलर से आप देख रहे हैं that is the mucosa, ये है हमारा म्यूकोसा। तो तीन लेयर हो गए, सबसे आउटर सिरोसा प्रोटेक्शन का काम करेगा। जो सेकेंड लेयर है स्मूथ मसल लेयर, इसका काम होता है कॉन्ट्रैक्शन का। ये कॉन्ट्रैक्शन करता है, मूवमेंट में मदद करता है। जब ये ऑस्टियम के माध्यम से ओवम एंट्री मारेगा तो ये कॉन्ट्रैक्ट कर करके उसको एक स्पेसिफिक पोजीशन पे एम्पुला में पहुंचाने का काम करता है। तो स्मूथ मसल लेयर का काम है कॉन्ट्रैक्शन एंड मूवमेंट। और जो थर्ड लेयर है वो है म्यूकोसा, जो म्यूकस की सिक्रीशन करेगा और इस एरिया को, इसको स्लिपरी बना के रखेगा, सो that frictionless movement हो सके, आसानी से ओवम अपने टारगेट तक पहुंच सके। तो फैलोपियन ट्यूब में यही तीनों नाम से हमें ध्यान में रखना है। सबसे बाहर सिरोसा या एडवेंशिया, that is protection का काम करेगा। स्मूथ मसल की लेयर, इसका काम होगा क्या, तो ये कॉन्ट्रैक्शन एंड मूवमेंट में मदद करेगा। और तीसरा लेयर है म्यूकोसा, जिसका काम होता है कि म्यूकस के सिक्रीशन करना, फ्रिक्शनलेस मूवमेंट में ये हेल्प करता है। अगर यही तीनों लेयर के बारे में अगर हम इस एरिया में बात करें, यानी कि हम यूट्रस में बात करें, तो आपको पता है यूट्रस की वॉल को हमने नाम दिया था क्या, तो नाम था इसका मेट्रियल वॉल। क्या नाम था, मेट्रियल वॉल। सो that अब ये जो मेट्रियल वॉल है तो इसका नाम भी वैसा ही होने वाला है। अब हम सिरोसा को सिरोसा नाम से नहीं जानेंगे, अब इसका नाम हो जाएगा सबसे बाहर का layer that is perimetrium. Perimetrium हम इसको नाम दे रहे हैं। हालांकि एक और नाम आपको ध्यान में रखना है, इसको हम पेरिटोनियम भी बोलते हैं। तो एक और नाम आप ध्यान में रखना है आपको, इसका एक और नाम होगा पेरिटोनियम। आते हैं सेकेंड लेयर यानी कि स्मूथ मसल लेयर की बात करें तो यूट्रस की वॉल का है तो इसका नाम हो जाएगा, पहले से आपको पता है क्या, मायोमेट्रियम। और जो हमारा थर्ड लेयर है यूट्रस की लाइनिंग में, इसका नाम आपको फिर से पता है, इसे हम नाम देने वाले हैं क्या, तो नाम हो जाएगा इसका इंडोमेट्रियम। अगर हम फंक्शनिंग की बात करेंगे तो फंक्शनिंग अभी भी सेम है। पेरीमेट्रियम वापस से प्रोटेक्शन का काम करेगा, मायोमेट्रियम कॉन्ट्रैक्शन एंड मूवमेंट का काम करेगा, जबकि इंडोमेट्रियम का काम होगा म्यूकस का सिक्रीशन, साथ ही साथ कुछ और भी काम करते हैं। और ये जो मायोमेट्रियम है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में जब हम बात करेंगे पार्चुरेशन प्रोसेस का। और साथ ही एक और बात मैंने बताया था आपको प्रीवियस लेक्चर में हमने बात की थी कि एक प्रेग्नेंट फीमेल में ये मायोमेट्रियम जो होता है ये लार्जेस्ट इनवॉलेंट्री मसल है। अब आते हैं इंडोमेट्रियम, हमने नाम दे दिया यहाँ पे पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, इंडोमेट्रियम। अब आए अगर वेजाइनल रीजन में, तो वेजाइनल रीजन में वापस से इसका नाम एज it is हो जाएगा, यानी कि पहले की तरह serosa, smooth muscle layer and mucosa. यानी वेजाइनल रीजन में बात करें तो वापस से सबसे बाहर का layer that is the serosa या एडवेंशिया। दूसरा लेयर क्या नाम होगा इसका, तो नाम होगा स्मूथ मसल लेयर। और जो थर्ड लेयर है, थर्ड लेयर का नाम है हमारा क्या, तो म्यूकोसा। अब जरा ध्यान से आप देखिए तो ये जो स्मूथ मसल का लेयर है ये वेजाइनल ओपनिंग के पास यहाँ पे एक फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है। ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर क्या है, तो ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर का नाम है क्या, hymen. क्या नाम है, hymen. किसका बना हुआ है, कलर से आप बहुत आसानी से ध्यान में रख सकते हैं, स्मूथ मसल लेयर का। किसका, स्मूथ मसल लेयर का, जो वेजाइना को पार्शियली कवर करके रखता है। थिन फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जो वेजाइनल ओपनिंग को पार्शियली कवर करके रखता है। इस hymen के बारे में बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि आज से बहुत टाइम पहले तक लोग ऐसा मानते थे कि hymen का परसिस्ट करना यानी hymen का होना it is the sign of virginity, यानी किसी फीमेल का सेक्सुअल एक्सपीरियंस है या नहीं है ये hymen के होने या नहीं होने से डिसाइड होता था। बट आज की जो फीमेल्स हैं ये बहुत सारी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करती हैं, लाइक साइकिलिंग हो गया, हॉर्स राइडिंग हो गया, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे स्पोर्ट्स एक्टिविटी हैं जो hymen के रप्चरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। यानी कि किसी फीमेल में hymen का रप्चर कर जाना किसी भी तरीके से इस सेक्सुअल एक्सपीरियंस का इंडिकेटर नहीं है। यानी hymen का होना या नहीं होना इस बात को बिल्कुल भी साबित नहीं करता है कि वो फीमेल वर्जिन है या नहीं है, क्योंकि hymen किसी भी वजह से टूट सकता है। आइदर वो साइकिलिंग से टूट सकता है, हॉर्स राइडिंग से टूट सकता है, सडन फॉल अचानक से जंप करने से, जॉल्ट से, या फिर किसी भी तरीके की स्पोर्ट्स एक्टिविटी से। यानी hymen टूट जाए तो इस बात को हम नहीं कह सकते कि वो फीमेल वर्जिन नहीं है। यानी hymen का होना या नहीं होना बिल्कुल भी इस बात को साबित नहीं करता उस फीमेल की सेक्सुअल एक्सपीरियंस के लिए ये एक रिलायबल इंडिकेटर नहीं है। ये किसी भी वजह से टूट सकता है। समटाइम्स एक कई बार ऐसा भी होता है कि hymen throughout the life persist कर जाता है, ये फोल्ड होके साइड में आ जाता है, बिल्कुल भी रप्चर नहीं करता। तो क्या अगर कोई फीमेल है जिसके बहुत सारे बेबी हो गए या उसने उसके सेक्सुअल एक्सपीरियंसेस है, बावजूद इसके ये hymen फोल्ड होके साइड में आ गया, तो क्या हम ये बोलें कि वो वर्जिन नहीं है या वर्जिन है? बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि उसकी वर्जिनिटी का सिंबल बिल्कुल भी hymen नहीं है। हाँ, आज से पहले अगर हम आज से 50-60 साल पहले बात करेंगे तो ये हो सकता था, इसके बहुत सारे रीजंस हैं, क्योंकि पहले की जो फीमेल्स होती थी वो प्यूबर्टी आते आते तक उनके सारे स्पोर्ट्स एक्टिविटी बंद हो जाते थे, वो किसी भी तरीके से दौड़ भाग नहीं करती थी, तो उस टाइम पे ये एक रिलायबल इंडिकेटर हो सकता था। But nowadays hymen is not a reliable indicator of sexual experience और वर्जिनिटी। और एक और बात जो आपका एनसीईआरटी बोलता है कि किसी भी फीमेल में जो अनमैरिड फीमेल हैं उन फीमेल में वजाइनल टैम्पून, ये वजाइनल टैम्पून एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट है जो यूज़ करते हैं गायनेकोलॉजिस्ट, अंदर में किसी भी तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इन्फेक्शन हो जाने पे वजाइनल टैम्पून का यूज़ किया जाता है। तो वजाइनल टैम्पून का यूज़ स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है किसी भी अनमैरिड फीमेल में, क्योंकि कई बार vaginal tampon is also responsible for rupturing of hymen. So vaginal tampon strictly prohibited है, गायनेकोलॉजिस्ट उसका यूज किसी भी अनमैरिड फीमेल में नहीं करते हैं। अब कुछ बात जो टिश्यू से रिलेटेड ही है, जो नीट के लिए स्पेशली मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत सिंपल सिंपल सी बात है, हालांकि जब टिश्यू पढ़ेंगे तो बहुत डिटेल में बात करेंगे, बट अभी के लिए आपको ध्यान में रखना है क्योंकि नीट एग्जामिनेशन कई बार ह्यूमन रिप्रोडक्शन में टिश्यू को मैच करके क्वेश्चन पूछता है। तीन टाइप का टिश्यू मैंने नाम लिखा है और ये कहाँ कहाँ पे पाया जाएगा ये आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहला जो टिश्यू है सिलिएटेड कॉल्यूमिनार एपिथेलियम। आपको बेसिकली मैं ये बता दूं कि जो टिश्यू होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, simple tissue and compound tissue या कॉम्प्लेक्स टिश्यू आप बोलते हैं, जिसमें सिंगल लेयर होता है और जो मल्टी लेयर्ड होते हैं। तो सिलिएटेड सिंपल टिश्यू का पार्ट है, सिलिएटेड कॉल्यूमिनार एपिथेलियम ये तीन जगह पे देखने को मिलेगा। कहाँ कहाँ? तो फीमेल के फैलोपियन ट्यूब में, दूसरा इंडोमेट्रियम में और तीसरा मेल के एपिडाइडाइमिस में भी ये देखने को मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। मेल के एपिडाइडाइमिस में आपको देखने को मिलेगा सिलिएटेड कॉलुमिनार एपिथेलियम और फीमेल के दो जगह पे, फैलोपियन ट्यूब पे एंड साथ ही साथ इंडोमेट्रियम पे। जो सेकेंड टिश्यू है that is the transitional epithelium. ये ट्रांजिशनल एपिथेलियम कॉम्प्लेक्स टिश्यू है, आपको पता है, और अगर आपने एलेवेंथ के सेक्शन पढ़े होंगे, अगर आपने एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ा होगा तो आपको वहाँ पे पता भी होगा कि ये ट्रांजिशनल एपिथेलियम स्ट्रेच रिसेप्टर का काम करता है और ये बेसिकली दो जगह पे देखने को मिलेगा, मेल का हो या फीमेल का हो, यूरेटर में हो, एज वेल एज ये यूरिनरी ब्लैडर में भी देखने को मिलता है। जो तीसरा टाइप का टिश्यू है यह है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम और ये मेल के केस में रेटे टेस्टिस में देखने को मिलता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत प्रोबेबिलिटी है इन क्वेश्चंस की, नीट 2020 हो या 2021 हो, आप इस ईयर एग्जाम दे रहे हो या नेक्स्ट ईयर एग्जाम देंगे, ये क्वेश्चंस जब दो तीन टॉपिक को नीट ने नया ट्रेंड सेट किया है कि वो एक टॉपिक में बहुत सारे टॉपिक्स को कम, आ, कंबाइन करके और फिर क्वेश्चन फॉर्म करता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीन टिश्यू को आपको ध्यान में रखना है और कहाँ कहाँ पे देखने को मिलता है ये भी ध्यान में रखना है। सो बहुत बेसिक सी बात है, अगर हम HISTOLOGY OF OVIDUCT की बात कर रहे हैं तो बहुत बेसिक बात, हिस्टोलॉजी का मतलब है study of tissue and oviduct का मतलब है वो ओपनिंग जो एक्सटेंड कर रहा है ऑस्टियम से लेके वजाइना तक। टिश्यू के टाइप्स कितने? तो तीन टाइप का, एडवेंशिया या सिरोसा, दूसरा लेयर स्मूथ मसल लेयर, तीसरा म्यूकोसा। सबकी अपनी अपनी फंक्शनिंग भी है। एडवेंशिया या सिरोसा का काम प्रोटेक्शन का, स्मूथ मसल लेयर का काम होगा कॉन्ट्रैक्शन एंड मूवमेंट का, म्यूकोसा का काम होगा म्यूकस का सिक्रीशन जो कि फ्रिक्शनलेस लेयर बनाने में हेल्प करता है। फैलोपियन ट्यूब में एज वेल एज वेजाइना में नाम एज it is रहेंगे, जबकि अगर हम यूट्रस रीजन में बात करेंगे तो इसका नाम चेंज हो जाएगा, क्योंकि यूट्रस की जो वॉल होती है इसको हम मेट्रियल वॉल बोलते हैं, इसलिए सिरोसा का नाम हो जाता है पेरीमेट्रियम, या एक और नाम ध्यान में रखना है that is the peritoneum. दूसरा स्मूथ मसल लेयर नाम हो जाएगा मायोमेट्रियम एंड म्यूकोसा का नाम हो जाएगा इंडोमेट्रियम। एक बात और, स्मूथ मसल लेयर का एक पतला सा झिल्ली टाइप का थिन फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है जो वेजाइनल ओपनिंग को पार्शियली कवर करके रखता है, that is the hymen. और ये कुछ बेसिकली टाइप्स ऑफ टिश्यू और इसके लोकेशन की बात है। So that's all about this video lecture. Next class में हम लोग बात करेंगे ओव्यूलेशन के कंप्लीट प्रोसेस को और फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल को। आप घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। और एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कि वो बच्चे जो ऑनलाइन क्लासेस के लिए इंटरेस्टेड हैं वो प्लीज़ आप व्हाट्सएप करिए और सारे डिटेल मुझे as soon as possible send कर दीजिए, सो that जितनी जल्दी हो सके एक से दो दिन में मैं वापस से यूट्यूब के माध्यम से ही या फिर किसी और ऐप के माध्यम से ऑनलाइन क्लासेस आपके लिए लेके आऊँगा। Thank you so much.